चलिए thank you so much join करने के लिए दोबारा से। लिंक में कुछ प्रॉब्लम हो गई थी। तो आज का हमारा सेशन है Fire Safety और Fire Safety की हमें जरूरत क्यों है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। हमको Fire Safety की जरूरत यूँ है कि हम अगर कहीं बिल्डिंग में किसी में काम कर रहे हैं, किसी स्कूल में हैं, कहीं मॉल में घूमने गए हैं, किसी किसी थिएटर में मूवी देखने गए हैं, Fire का जो केस है वो कहीं भी हो सकता है। चाहे आप किसी फैक्ट्री में काम कर रहे हो, आप किसी शहर में रह रहे हो या किसी गाँव में रह रहे हो, खेत में काम कर रहे हो, खेत में आग लग जाती है। Fire जो है एक बहुत ही अनसर्टन इवेंट है, कभी भी हो सकता है। हालाँकि जितने भी सारे एक्सीडेंट है वो सब अनसर्टन होते हैं, लेकिन Fire ऐसी है जो कभी भी किसी भी वक्त हो सकती है, कोई प्रेडिक्शन नहीं लगा सकते हो आप कभी Fire का। और Fire इतनी जल्दी फैलती है और बहुत बड़ा भयंकर रूप ले लेती है और फैलती है तो ये नहीं देखती है भाई गरीब का मकान है या अमीर का बहुत बड़ा महल है, जब जलाना शुरू करती है सबको जला देती है। तो Fire के जो एक्सीडेंट है वो कभी प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकते हैं और Fire जो है बड़े लार्ज स्केल में होती है। हजारों जो लोग हैं वो Fire में मारे जाते हैं क्योंकि उनको पता नहीं होता है कि भाई अगर आग लग लग गई है तो करना क्या है और किस तरीके से अपने आप की जान बचाई जाए। तो ये एक बड़ा कारण है। अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं, किसी ऐसी बिल्डिंग में रह रहे हैं जो रेजिडेंशियल बिल्डिंग है, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें हैं, जैसे कि आप देख रहे होंगे गगनचुंबी बिल्डिंगें हैं आजकल। अगर आप किसी ऐसी बिल्डिंग में रह रहे हैं और आग लग गई और आपको कुछ पता नहीं है तो ये जो कॉन्सिक्वेंसेज हैं, जो जो संभावनाएँ हैं नुकसान होने की बहुत ज्यादा हो जाएँगी, काफी हद तक हो जाएँगी और एक डिजास्टरस इवेंट हो सकता है उसकी वजह से। तो हम लोगों को क्यों Fire के केसेस होते हैं, क्यों इंसिडेंट होते हैं, क्योंकि हम लोग अवेयर नहीं है। कुछ दिन पहले एक एक्सीडेंट हुआ था, जिस एक्सीडेंट के अंदर ये हुआ था, बेंगलोर में एक केस हुआ था कि एक लेडी और उसकी बेटी ऊपर रह रहे थे, उनके घर में आग लग गई और वो लोग आके बालकनी में आ गए। बालकनी से अपने आप को बचाने की वो कोशिश कर रहे थे, लेकिन बालकनी पूरी तरीके से सील्ड थी। जैसे हम लोग वो पार्टीशन लगा रहते हैं, स्टील की रेलिंग लगा रखी थी, रेलिंग के ऊपर इस तरीके से कवर किया गया था कि आदमी जंप भी ना कर पाए। तो हालाँकि वो प्रोटेक्शन का काम करने के लिए लगाया गया था फुल प्रूफ, लेकिन Fire के केस में वो जानलेवा साबित हो गया और जो लेडी और जो उसकी बच्ची थी वो मारे गए। एक ऐसी वीडियो थी, शायद आपने देखी होगी, अगर नहीं देखी होगी तो मैं इस लिंक के बाद शेयर करूँगा तो आपको पता लग जाएगा किस तरीके का इवेंट हुआ था, कैसे हुआ, क्योंकि पता ही नहीं था कि emergency के केस में करना क्या है। तो ये Fire के जो एक्सीडेंट हैं उसकी वजह से हजारों बच्चे, हजारों जो लेडीज हैं, बूढ़े हैं, वो लोग मारे जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनको पता नहीं होता है कि करें क्या। आमतौर पर देखा जाए तो लगभग 500 बच्चे ऐसे होते हैं जो 14 के एज से नीचे होते हैं जो कि Fire की वजह से मारे जाते हैं, क्योंकि उनको पता नहीं होता है करना क्या है। तो Fire जो है कॉमन कॉज है कि इंजरी हो जाती है इसमें और बच्चों को भी चोट लग जाती है और कई बार मारे भी जाते हैं। आप एक चीज और देखिएगा, Fire में जो मौतें होती हैं वो आग लगने की वजह से, झुलसने की वजह से नहीं होती हैं, वो धुएँ की वजह से होती हैं। धुएँ में, धुएँ को इनहेल करने की वजह से होती हैं। आदमी सांस नहीं ले पाता है और फेफड़ों में हमारे ऑक्सीजन की जगह धुआँ भर जाता है, तो आग की वजह से आदमी की जान चली जाती है। कई जगह पे Fire अलार्म सिस्टम नहीं होते। मान लीजिए कहीं आग लग गई है तो आप उसको ऑन नहीं कर सकते, आपको पता नहीं है इसको कैसे ऑन करना है, कैसे ऑपरेट करना है। कई बार तो ऐसे देखा गया है कि जब बिल्डिंग के अंदर किसी में फायर एक्सटिंग्विशर लगे हुए हैं, आग लगी और आपको पता नहीं है, अभाव है, आपने फायर एक्सटिंग्विशर उठाया और आग के अंदर फेंक दिया, उससे आग नहीं बुझने वाली है, आपको पता नहीं है। तो बहुत सारे केस ऐसे हैं कि लोगों को पता नहीं है कि emergency के केस में करना क्या है। ऐसे बहुत से केस देखे गए हैं क्योंकि हमारे को अनुभव नहीं है, हमारे को आग के अंदर Fire के केस में कैसे डील करना है ये पता नहीं है, इसलिए कई बार ऐसे केस देखे गए हैं। कई बार आग लगती है डैमेज्ड कुकिंग अप्लायंसेस की वजह से, क्योंकि आप जो खाना बना रहे हो वो गैस का बर्नर खराब है या नीचे से कहीं लीकेज है या गैस का जो पाइपलाइन है उसके अंदर कहीं से लीकेज है, उसकी वजह से भी बहुत बार आग लगी है। कई बार क्या होता है, हाइड्रेंट सिस्टम लगाया हुआ है लेकिन वो काम नहीं कर रहा है, उसकी वजह से भी बहुत बड़ी बड़ी आग की दुर्घटनाएँ हो जाती हैं। और जैसे पहले हमने बताया कि जो लोग हैं उनको पता ही नहीं है Fire फाइटिंग के डिवाइसेस क्या है, कौन-कौन से इक्विपमेंट है, उनको किस तरीके से यूज किया जाए और अगर आग लग गई है तो भागे कैसे, अपनी जान बचा के इवैक्यूएट कैसे करें, बिल्डिंग से सेफली बाहर कैसे जाएँ, इसका पता नहीं है। अगर इसका पता हो तो भी अपनी जान बचाई जा सकती है। तो हम उसके बारे में यहाँ डिस्कस करने वाले हैं कि किस तरीके से आपको अगर Fire Safety की नॉलेज है, आपको Fire ट्रेनिंग की नॉलेज है, Fire ट्रेनिंग आपने ली है, तो किस तरीके से आप अपने आप को बचा सकते हो, अपनी कंपनी के अंदर जो लोग काम कर रहे हैं उनकी आप जान बचा सकते हो। तो Fire ट्रेनिंग की जरूरत हमें क्यों है? क्यों, क्योंकि आप एक ऐसे वर्क प्लेस के ऊपर काम कर रहे हो जहाँ पे आग लगने की जो संभावनाएँ हैं बहुत ज्यादा है, दिन रात है, कभी भी आग लगने की केसेस हो सकते हैं। और उसके अलावा आपके जितने भी एम्प्लॉय हैं उनको आपने सेफ रखना है। दूसरी बात, ये जो Fire है वो जब कभी लगती है तो इंसान की मौत तो होती होती है, प्रॉपर्टी को भी बहुत ज्यादा डैमेज होता है। जो प्रॉपर्टी है उसकी वैल्यू लगाई जा सकती है कि भैया एक बिल्डिंग गिर गई तो एक करोड़ का नुकसान हुआ, दो करोड़ का नुकसान हुआ। अब किसी आदमी की जान चलेगी तो कितना नुकसान हुआ वो आप वैल्यू में नहीं निकाल सकते हो कि कितनी वैल्यू थी उस आदमी की। मान लीजिए कोई डॉक्टर मारा गया आग से जल के, उसकी कैसे वैल्यू निकालेंगे आप? कोई बच्चा मारा गया जो बेचारा दस बारह साल का है, जो हो सकता है आगे जाके प्रधानमंत्री बन सकता था, राष्ट्रपति बन सकता था, उसकी जान चली गई। कोई देश का बड़ा नेता बन सकता था, कोई बड़ा साइंटिस्ट बन सकता था, कैसे आप उसको प्रेडिक्ट करोगे, कैसे उसका अनुमान लगाओगे कि उसकी जिंदगी की कीमत कितनी थी? तो इंसान की जो जिंदगी है उसकी कोई कीमत नहीं है, वो वैल्यू में आप उसको आंक नहीं सकते कि आप इतने आंकड़े में उसको इतना, अगर दस साल का है तो इतने पैसे देंगे, एक साल का है तो इतने पैसे देंगे। आप इंसान की जो लाइफ है उसकी वैल्यू नहीं निकाल सकते हो। इसलिए Fire Safety की ट्रेनिंग की आपको जरूरत है। Fire Safety की अगर आपने ट्रेनिंग ले रखी है, आपको पता है Fire Safety के केस में क्या किया जाए, कोई डिजास्टर्स कंडीशन हो जाए तो उस कंडीशन में कैसे बाहर निकले, कैसे अपने आप को इवैक्यूएट करे, कैसे खुद की जान बचाए और कैसे जो आपके साथ में जो लोग रह रहे हैं, जो आपके कलीग्स हैं, उनकी जान कैसे बचाए, सबको बाहर सेफली सुरक्षित जगह पे कैसे लेके आया जाए। दूसरी बात, अगर आपने Fire Safety की ट्रेनिंग ली है तो आपको पता रहेगा कि जितने भी Fire से रिलेटेड होने वाले रिस्क हैं उनको आप कम कर सकोगे। और अगर किसी मोमेंट पे भी Fire होती है, अगर आपको पता है कि किस वजह से आग हुई है, तो आप उसको Fire फाइटिंग कर सकते हो। आग लगने के बहुत सारे कारण है, जैसे आपने देखा था कि हमारी वजह से आग लगती है, तो कई बार इलेक्ट्रिकल वायर जो है उनके लूज कनेक्शन होने की वजह से आग लग जाती है। कोई ऐसा लैंप है जिसको आपने अनअटेंडेड छोड़ दिया, कोई ऐसी मोमबत्ती है जिसको जला के छोड़ दिया और सो गए, और वो जैसे जैसे उसका वैक्स पिघल गया, उसके बाद जो जो बत्ती है जो जिसके अंदर लो लगती है, आग लगती है, धीरे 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 वो जिसकी लकड़ी के ऊपर रखा होता वो जल गई, जो या फिर कोई चादर रखी थी वो जल गई, और धीरे धीरे आग का बड़ा भयंकर विकराल रूप ले लेता है। कई बार ऐसा भी देखा गया, दिवाली पे आप लोग पूजा करते हैं तो पूजा करने के मंदिर में जो दिए रखे जाते हैं उनसे आग लग जाती है, पटाखे जो छुड़ाते हैं वो कहीं गिर के उनसे आग लग जाती है। आग लगना अनसर्टन है, कभी भी कहीं भी हो सकता है। और खास करके जो समर सीजन होता है, जो आपका मार्च अप्रैल मई जून जुलाई तक जो सीजन रहता है, उस सीजन में तो बहुत बहुत Fire के इंसिडेंट होते हैं, बहुत सारी आगें लगती रहती हैं हमेशा। अगर आपको Fire Safety का ट्रेनिंग मिला हुआ है, अगर आप Fire Safety के बारे में जानते हो तो आप आग बुझा सकते हो और आप Fire फाइटिंग के अंदर उसकी हेल्प भी कर सकते हो जो Fire फाइटिंग करने के लिए आए हैं उनकी। और उसके बाद में आप क्या क्या इस किस किस चीजों से आग लग सकती है। एक इलेक्ट्रिक हीटर की वजह से भी आग लग सकती है, जैसे ठंड का सीजन आएगा, अभी हमने गर्मी का डिस्कस किया, ठंडी के सीजन में जब हम हीटर चला के सो जाते हैं और हीटर चला के सो जाते हैं और हम जब सोते हैं तो हमारी चादर, हमारा तकिया, हमारा कंबल उसके कॉन्टेक्ट में आता है, वहां से आग लगनी शुरू हो जाती है। आदमी जब सो रहा होता है तो वैसे ही बेहोश होता है, आधमरी हालत में वैसे ही रहता है आदमी जब सो रहा होता है तो, तो सोते सोते जब धुआं निकलता है वो इंसान की नाक में जाएगा, लंग्स में जाएगा और कार्बन मोनोऑक्साइड की वजह से उसकी मौत हो जाएगी। जब तक वो सुबह उठेगा तो मरा हुआ मिलेगा। तो ऐसे बहुत सारे केसेस हैं जिनकी वजह से आग लग जाती है और आदमी मारे जाते हैं। तो अगर कभी ऐसी चीजें हो गई हैं तो उसको कैसे उससे डील किया जाए, कैसे प्रिडिक्ट किया जाए कि ये हो सकता है। मान लीजिए जैसे हमने बात किया, अगर आप एक बेड पे सो रहे हैं और हीटर आपके पास रखा हुआ, आपने गर्मी के लिए या कमरा गर्म करने के लिए आपने हीटर को लगाया है, हमने कोशिश करना है कोई भी लूज ऑब्जेक्ट उसके पास में नहीं रखना है, उससे दूरी बना के रखनी है ताकि किसी भी केस में वहां पे आग ना लगे। आपके जो कपड़े हैं जो उड़ने वाले हैं उनसे आपको दूरी बना के रखनी है। तो ये कैसे हम लोग करेंगे, कैसे Safety सीखेंगे, उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। अगर आप Fire Safety के बारे में जानते हो तो आप हमेशा जो भी लोग अंदर फंसे हुए हैं, जो आग के केस में अंदर फंसे हुए, उनकी जान बचा सकते हो। एक सूरत में भी एक एक्सीडेंट हुआ था, एक बिल्डिंग थी जिसके अंदर ट्यूशन का काम चलाया जाता था, ट्यूशन चलती थी, उसके अंदर बहुत सारे बच्चे आते थे। एक बार बिल्डिंग के अंदर आग लग गई, बीस बाईस बच्चे जो थे वो कूद के मर गए, उनको पता नहीं था कैसे करें कैसे बचें। तो जानकारी के अभाव में आदमी की मौत हो जाती है, कैसे कैसे करके उससे आपने बचना है उसके बारे में जानेंगे आज। दूसरी बात, लॉ जो है, जो कानून है, वो भी डिमांड करते हैं कि आपको Fire Safety की ट्रेनिंग लेनी ही लेनी है। जब भी आप किसी अच्छी कंपनी में जाएँगे तो एम्प्लॉयर का फ़र्ज़ बनता है कि आपको Fire Safety के बारे में ट्रेनिंग दे, उससे होने वाले जितने भी हजार्ड है उसके बारे में आपको बताएँ। अगर आपकी साइट के ऊपर कोई ऐसी एक्टिविटी चल रही है जहाँ से Fire के खतरे हो सकते हैं तो उसके रिस्क असेसमेंट करें। रिस्क असेसमेंट जो है उसके अंदर से रिस्क असेसमेंट निकाल के और जितने भी आपके Safety हेल्थ के जो वर्कर्स हैं उनका वेलफेयर के लिए आपको बताया जाता है। उसमें ये एक्ट लागू किया गया था 2005 में। ये जो एक्ट है जो अंडर सेक्शन 19 इसके अंदर बताया गया था कि जितने भी आपके जो लोग हैं जो साइट के ऊपर काम कर रहे हैं, जितने भी आपके एम्प्लॉइज हैं, सभी की Safety की ज़िम्मेदारी एक एम्प्लॉयर की है। आपके साइट के ऊपर जितने भी आग लगने वाले केसेस हैं उन सबकी जानकारी लीजिए, रिस्क असेसमेंट निकालिए, उस रिस्क असेसमेंट के हिसाब से Fire के ऊपर प्रिवेंशन लीजिए, उसकी रोकथाम और उसको रोकने के स्टेप उठाइए ताकि आपकी बिल्डिंग के अंदर, आपकी प्रमाइसिस के अंदर आग लगने के जो खतरे हैं वो ना हो पाए। अगर आपने एक बार Fire की असेसमेंट कर ली, आपने रिस्क असेसमेंट कर लिया, तो आप प्रिवेंटिव एक्शन ले सकते हो कि आप कैसे रोकोगे आग को। अगर नहीं रोकोगे तो उससे होने वाले नुकसान को आप कैसे कम कर सकते हो, तो उसके बारे में बात करेंगे। अगर आपको Fire Safety की ट्रेनिंग मिल गई है तो एक बेनिफिशियल हो जाता है आपके लिए कि हाँ, आप जहाँ पे काम कर रहे हो उस एरिया के लिए आप एक प्रोटेक्शन फ़ील्ड की तरह काम करते हो, एक शील्ड की तरीके से काम करते हो। अगर आग लग जाएगी तो कभी भी आपके पास मौका है आपको किस तरीके से Fire फाइटिंग करनी है। तो आपको यहाँ पे भी आप देख रहे हो सेक्शन 2005 में सेक्शन 19 और अंडर सेक्शन 8 के अंदर ये ये प्रोविज़न रखा गया है कि आपकी जो साइट है, आपका जो वर्क प्लेस है, उसको रिस्क फ्री रखना है। और वो रिस्क फ्री तभी रहेगा जब आप साइट के ऊपर काम कर रहे हो और आपको Fire Safety की नॉलेज है। अगर कोई emergency होगी तो आपने क्या एक्शन लेना है उसके बारे में आपको पता है। उसके अलावा क्यों आपको Fire Safety की ट्रेनिंग की ज़रूरत है? ताकि आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन है उनके आदमियों को जो वहाँ पे काम कर रहे हैं उनको हजार्ड से दूर रखा जा सके और आपकी ऑर्गेनाइजेशन में जो लोग लोग रह रहे हैं उनको बचाया जा सके किसी भी फाइनेंशियल लॉस से, या जैसे आप किसी वेयर हाउस में काम कर रहे हैं तो उसमें कोई मटेरियल लॉस या प्रॉपर्टी लॉस होने से आपको बचाया जा सके। तो जब भी कभी आग लगती है तो दुर्घटनाएँ कई तरीके की हो जाती है। कई बारी नुकसान जो होता है बहुत हद तक हो जाता है। मान लीजिए मैं एक आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, आपकी साइट के ऊपर आग लग गई और एक फोन जल गया, एक रफली आपको अंदाज़ा दे रहा हूँ, मान लीजिए दस हज़ार का एक फोन है, उसके अंदर आग लग गई, वो जल गया, तो नुकसान कितना हुआ? दस हज़ार का। दस हज़ार का नहीं हुआ, नुकसान हुआ है बीस हज़ार का। एक दस हज़ार का जो फोन जल गया वो, एक दस हज़ार का फोन जो आप लेके आएँगे वो, तो, तो डबल आपको नुकसान हुआ है। मतलब एक आपकी प्रॉपर्टी जो आप जिस प्रॉपर्टी के अंदर काम कर रहे थे उस प्रॉपर्टी के अंदर आग लगी, एक करोड़ का नुकसान हुआ। एक करोड़ का वो नुकसान हुआ जो जल चुका है ऑलरेडी, एक करोड़ का वो भी नुकसान है जो आपको वही चीज दोबारा आपको बनानी है, उसी चीज को आप दोबारा रीडिजाइन करोगे तो आपका दो करोड़ का नुकसान हुआ।
इस तरीके से आपको रिस्क असेसमेंट निकालनी है ताकि आपकी साइट के ऊपर, आपकी वर्क साइट के ऊपर एक पैसे का भी नुकसान ना हो। करोड़ों की तो बात ही बहुत दूर हो गई है। तो आपको ये कोशिश करनी है। तो अगर आपको Fire Safety की ट्रेनिंग मिली हुई है तो आप अपनी साइट को आप प्रोटेक्ट कर सकते हो, आपकी साइट के ऊपर प्रॉपर्टी जो है उसको बचा सकते हो। तो ये फैक्टर कुछ काम करेंगे जिससे कि आपको रिप्लेसमेंट और परचेज जो जो दोबारा करनी है, एक चीज जैसे हमने डिस्कस किया, एक फोन अगर आपकी साइट के ऊपर था वो खराब हो गया, जल गया, अगर आप दूसरा फोन लिए लेने जा रहे हो तो कितनी कॉस्ट आपको पड़ेगी। तो इसी तरीके से आपको वो कैलकुलेशन निकालनी है। वो एक करोड़ का नुकसान नहीं, डबल हो जाता है नुकसान। उसको कैसे कम कर सकते हैं? उसको कम ऐसे कर सकते हैं कि आप जिस भी कभी साइट के ऊपर काम कर रहे हैं वहां पे मॉक ड्रिल कीजिए। आप याद कीजिए अपनी साइट के ऊपर मॉक ड्रिल कब हुई थी लास्ट में। आपको हर फील्ड के ऊपर, हर सब्जेक्ट के ऊपर मॉक ड्रिल करनी है। Fire एक ऐसा फील्ड है जो कभी भी हो सकता है, एक ऐसा एक्सीडेंट है जो कभी भी हो सकता है। आपको मॉक ड्रिल करनी है। मॉक ड्रिल के दौरान कुछ सेशन रखने हैं। मॉक ड्रिल एक डेमोन्स्ट्रेशन है एक तरीके से, आप एक रिहर्सल कर रहे हैं कि अगर कभी कुछ हो जाता है तो उसमें आपने किस तरीके से रिएक्ट करना है। मान लीजिए आप एक बंद कमरे में बैठे हुए हैं और आपको बाहर निकलना है, तो आपको एक मॉक ड्रिल कैसे करनी पड़ेगी? अपनी आंखों पे पट्टी बांधिए या अपनी आंखों को बंद कर लीजिए और हाथों से टच कर करके इधर उधर देख के आपको गेट से बाहर निकलने की प्रैक्टिस करनी है। ये होती है मॉक ड्रिल। मॉक ड्रिल का मतलब जब आप बिल्डिंग से सेफली बाहर निकल रहे हो तो वो एक तरीके का मॉक ड्रिल हो गया जिसमें आप अपने आप को जान बचाने की कोशिश कर रहे हो। ये ये जो सेम प्रैक्टिस है अपने बच्चों के साथ भी कर सकते हो, अपने घर वालों के साथ भी कर सकते हो। ये प्रैक्टिस आपको करनी है। एक मेरा क्वेश्चन हो रहा है, आप जितने भी लोग Fire Safety के बारे में जानते हैं, आप ये बताइए आपने अपने घर वालों को Fire Safety की ट्रेनिंग कब दी थी कि अगर कभी आग लग जाएगी घर में तो करना क्या है? ये भी सोच के देखिएगा। आज जो ट्रेनिंग सेशन ले रहे हैं उस, उसको अपने घर वालों से भी डिस्कस कीजिएगा कि हो सकता है उनके साथ भी कोई emergency हो जाए, उनको भी हमेशा पता, पता रहना चाहिए कि किस तरीके से अपनी जान बचा सकते हो आप। जितने भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर लोग हैं वो वहां पे आपको Fire Safety की ट्रेनिंग के साथ साथ Fire Safety की ऑडिट भी करानी है। Fire Safety की ऑडिट में क्या क्या होगा? पहली बात तो Fire Safety की जो ऑडिट करोगे वो आपको एक लीगल लॉ है, एक Safety के लॉ और रेगुलेशन के अंदर आता है कि आपको Fire Safety की ऑडिट करानी ही करानी है। दूसरा, आपको जो लिटिगेशंस है, मतलब आपको जो ऑब्लिगेशंस है आपके ऊपर ना आए, कोई लीगल एक्शन आपके ऊपर ना लिया जाए, उसकी वजह से भी आपको Fire Safety की ट्रेनिंग और, और आपको जो एनओसी है, नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, वो लेना पड़ता है। तीसरी बात, आपके जो वर्कर है, जो जो एम्प्लॉय आपके यहाँ पे काम कर रहे हैं, उनकी Safety का आपको ध्यान रखना है, तो उनको भी, उसके लिए भी आपको ऑडिट करानी है। चौथी बात, ये ऐड करनी है आपको, वैल्यू ऐड करनी है अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। अगर आपके अंदर आपकी जो एम्प्लॉय है सारे के सारे अगर जानते हैं कि हाँ Fire के केस में क्या किया जाए, तो आपकी जो वैल्यू है ऑर्गेनाइजेशन की बढ़ेगी। पांचवी बात, जो एम्प्लॉयज है उनका उनका ट्रस्ट गेन करना है आपको कि हाँ मेरी जो कंपनी है वो सेफ है। मान लीजिए किसी बिल्डिंग के अंदर, किसी होटल के अंदर आग लगी और आप चार दिन के बाद वहां पे इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हो कि वहां पे आग लगी थी, तो आप क्या ज्वाइन करेंगे वहां पे? नहीं करेंगे, आदमी डरेगा। कोई आदमी अगर रहने के लिहाज से जा रहा है, घूमने के लिहाज से जा रहा है, उसको पता है इस होटल में, इस इंडस्ट्री में कभी आग लगी थी, तो वहां ज्वाइन करने से पहले दो बार जरूर सोचेगा।
तो जो इंटरेस्ट है, आपका जो ट्रस्ट है, उसको गेन करने के लिए भी आपको जरूरत है ताकि आप इसको ट्रस्ट गेन कर सके। तो इसकी एलिजिबिलिटी क्या है, Fire Safety की ट्रेनिंग की कौन कौन आदमी ले सकता है? कोई भी आदमी इसको ले सकता है। इसके लिए आपको कोई सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है, आपको कोई डिग्री की जरूरत नहीं है, कोई भी आदमी इस ट्रेनिंग को ले सकता है। हर एक आदमी जो भी आपके साइट पे काम कर रहा है, बच्चा, बूढ़ा, जवान, औरत, सबको Fire Safety के बारे में पता होना चाहिए। अगर आपको emergency हो गई है तो किस तरीके से डील करना है, कैसे अपनी और साथ में काम करने वालों की जान बचानी है। क्यों Fire Safety का जरूरत है? जैसे हमने बताया, हम लोग पीपल, हम लोग ही खुद आग का कारण है। क्यों? क्योंकि हम लोग कई बार ऐसे काम कर देते हैं जिसकी वजह से आग लग जाती है। कई बार हमने देखा होगा, हमने सिगरेट पिया, सिगरेट पी के फेंक दिया, बीड़ी पिया, बीड़ी लेके फेंक दिया, माचिस की तिली जलती हुई डाल दी, तो वो क्या करता है, कई बार उससे आग लग जाती है। अगर आपकी एम्प्लॉय, आपकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जितने भी एम्प्लॉय काम कर रहे हैं, उन्होंने अगर Fire Safety का ट्रेनिंग लिया हुआ है तो हमको पता लग जाएगा कि Fire के हजार्ड क्या-क्या हो सकते हैं और Fire के जो हजार्ड हो सकते हैं उनको किस तरीके से कम किया जा सकता है ताकि ऐसा एक्सीडेंट, आग वाला एक्सीडेंट दोबारा ना हो। उसके बाद में इस ट्रेनिंग प्रोग्राम के आप सीखेंगे कि बेसिक प्रिवेंशन क्या है Fire Safety के लिए, आपको क्या करना है, प्रिवेंशन क्या करना है, रोकथाम के लिए आप क्या कर सकते हो और ऐसा केम दोबारा ना हो उसके लिए प्रोटेक्शन क्या कर सकते हो, और आग लग गई है तो क्या करना है, Fire एक्सटिंग्विशर्स को यूज कैसे करना है और Fire ड्रिल और मॉक ड्रिल कैसे की जाए और उनकी इंपॉर्टेंस क्या है। जैसे कि हमने पहले डिस्कस किया, आग जो है अगर हमारे कंट्रोल में है तो हमारा सबसे अच्छा दोस्त है, आप इससे खाना पका सकते हो। अगर कंट्रोल से बाहर निकल गई तो आप आदमी को भी पका सकते हो। इंसान जो है वो भी जलने वाला है, आदमी को जो हिंदू धर्म है उसके हिसाब से इंसान को भी जलाया जाता है, तो ये भी एक बात है। अगर आग आपके कंट्रोल से बाहर चली गई तो आपको भी जला सकती है और खाना बनाने का तो काम कर ही सकती है आग। आग कैसे बनी है? आग फाइव बेसिक जो नेचुरल एलिमेंट्स है हमारे शरीर के अंदर, अर्थ, वाटर, बॉडी जो है इससे बना हुआ है हमारा, अर्थ, वाटर, स्काई, Fire और एयर। तो इसको हम हिंदी में बोलते हैं चिति जल पावक गगन समीरा, पंच तत्व से रचा शरीरा। ये वो पांच तत्व हैं जिनसे हमारे शरीर का निर्माण हुआ। जैसे अर्थ है, सब बोलते हैं मिट्टी का शरीर है। वाटर हमारे शरीर के अंदर सेवेंटी परसेंट तक वाटर है। एयर जो हम ऑक्सीजन ब्रीथ कर रहे हैं वो ऑक्सीजन है। स्काई, स्काई है हमारे दिमाग के अंदर, हमारी सोचने की कोई शक्ति नहीं है, लिमिटलेस सोच सकते हैं हम लोग, कुछ भी सोच सकते हैं। हमारे दिमाग के अंदर एक दिन में साठ हजार से ज्यादा आइडिया जाते हैं, हमको पता ही नहीं है एक दिन में कितने विचार आए। अगर कंट्रोल करके काउंट करने के लिए बैठोगे तो साइंटिस्ट बोलते हैं एक दिन में एक आदमी आम तरीके से साठ हजार चीजें सोचता है दिमाग के अंदर, तो बहुत बड़ी चीज है। तो आसमान से भी विशाल है हमारा दिमाग। Fire, जब तक आपके शरीर में Fire है जब तक आप जिंदा हो। पहले जब, जब डॉक्टर नहीं होते थे तो वैद्य होते थे, अगर किसी को कोई चला गया, आप किसी को लेके चले गए कि भैया ये जिंदा है कि मर गया, तो हाथ पकड़ के बताते थे। अगर शरीर गर्म है तो मतलब इंसान जिंदा है, शरीर ठंडा है तो आदमी बोलता था मर गया, ठंडा हो गया ये।
और नाक पकड़ के भी देखते थे। अगर नाक अपनी टच करके देखो, नाक से पता लगेगा कि नाक अगर गर्म है तो मतलब आप ज़िंदा हो, नाक ठंडी होगी तो मतलब गए। कई बार देखा होगा ठंड में नाक ठंडी हो जाती है क्योंकि नाक एक्सपोज्ड है, तो कपड़े को हाथ, कपड़ों के अंदर जो हाथ है उसको देखेंगे, अगर वो गर्म है तो आदमी ज़िंदा है। तो Fire हमारे शरीर में वहाँ पे है। Fire को ऐसे आप देख सकते हो, इस तरीके से हमें पता लगता है कि हमारे शरीर का मेन अंग है Fire. अगर हमारे शरीर के अंदर से आग निकाल दी जाए तो इंसान की जो ज़िंदगी है वो खत्म हो जाएगी तुरंत ही। दूसरी बात, आग को आप कैसे कंट्रोल कर सकते हो? आग को कंट्रोल करने के लिए समय का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। राइट टाइम पे राइट मेजर लेके आप आग को बुझा पा सकते हो, बुझा सकोगे। अगर आपने सही तरीके से सही डील किया तो आप आग को बुझा सकते हो। Fire का ट्रायंगल है ये, Fire का ट्रायंगल है, इस तीन चीजों से मिलके बनता है। इसमें हीट, ऑक्सीजन और फ्यूल है। मेरे हिसाब से ये तीन चोर है जिनके अंदर तीनों एक तिजोरी की एक एक चाबी है सबके पास में, और तीनों मिलके जब तिजोरी के अंदर चाबी डालेंगे तो एक तिजोरी खुल जाएगी, मतलब आग लग जाएगी। आग बुझाने के लिए भी आपको ऐसे ही करना पड़ेगा, आपको इनमें से एक चीज को हटाना पड़ेगा। मान लीजिए आपने ऑक्सीजन हटा दी, मान लीजिए आपने हीट हटा दी या फ्यूल हटा दिया, तो ये तरीके हैं आग को बुझाने के। कैसे आपको आग बुझाने उसके बारे में बताएँगे। जब भी कभी इस Fire के ऊपर कोई Fire केस हो गया या कोई ऐसा सीन हो गया कि आपको लग रही है कि आग लग गई है वहाँ पे, तो वहाँ पे आग आपको कैसे बुझानी है, आग बुझाने के तरीके हैं। Fire safety का ट्रायंगल है, जैसे ऊपर देखा था Fire का ट्रायंगल, हीट, ऑक्सीजन, फ्यूल, ये Fire Safety ट्रायंगल है। सबसे पहले what is required, मतलब क्या आपके पास है, क्या आपके पास, क्या आपको चाहिए, what is required. दूसरा है what is available, क्या आपके पास है। तीसरा है how to apply. मान लीजिए एक छोटी सी चीज के अंदर आग लग गई है, मान लीजिए इसके अंदर आग लग गई है, एक माउस के अंदर आग लग गई है और छोटी सी चीज है, एक माचिस की तीली है, माचिस की तीली आपने ऐसे जलाई और इसके अंदर आग लग गई, तो आप कैसे बुझाएँगे उसके अंदर, क्या क्या आपको चाहिएगा। तो आपके पास मान लीजिए हैंकी है, आप इससे बीट करके भी आग को बुझा सकते हो, बुझा सकते हैं। तो हमारी जो सिचुएशन है वो बदलती है सिचुएशंस के साथ में। जैसे बड़ी आग है तो हमको क्या चाहिएगा, क्या हमारे पास अवेलेबल है, उसके हिसाब से ही हमको वो चीज अप्लाई करके आग बुझानी है। तो ये चीजें आग के केस में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। जैसे आग का ट्रायंगल था, हीट, ऑक्सीजन, फ्यूल, ऐसे ही आग बुझाने का भी ट्रायंगल है, what is required, what is available और how to apply. तो ये तीनों चीजें अगर आपने देख ली, आपने समझ ली, तो आप आग को बुझा सकते हो, आपकी Fire फाइटिंग कर सकते हो। उसके अलावा क्या-क्या हमारे तरीके हैं, जैसे हमने बोला था तीनों चीजें हैं, हीट, ऑक्सीजन, फ्यूल। इन तीनों चीजों को इसी तरीके से आपको, जैसे आपने अगर कंबस्टिबल मटेरियल हटा दिया कि आपका जो जलने वाला जो फ्यूल है आपने वो हटा दिया, तो उसको बोलेंगे स्टारवेशन। आपने आग को भूख से मार दिया, आग जल रही थी, जलती जा रही थी, जलती जा रही थी। ऐसा जो केस है उसको आप खेतों में देखते हैं भाई, खेत के अंदर जब आप जाए और बहुत लंबे सिरे में अगर आग लग गई, खेतों में आग लग गई एग्जाम्पल के तौर में, एक खेत में आग लगी है, दूसरे खेत की आग को बुझाने के लिए क्या करते हैं, आगे का जो फ्यूल है, आगे की जो लैंड है, उसको मिट्टी डाल देते हैं, उसको हेरो डाल के काट देते हैं ताकि आगे आग ना बढ़ पाए। दूसरा मेथड है कूलिंग। कूलिंग का मेथड क्या है, जब आग लग गई तो आपको पानी डाल के आप आग को बुझा सकते हो, वो हो गया कूलिंग। तीसरा है स्मूदरिंग और ब्लैंकेटिंग। ब्लैंकेटिंग क्या काम करता है, मान लीजिए आपने, ये पहले बहुत पुराना मेथड है, इसको बीटिंग मेथड भी बोलते थे। इसमें क्या करते थे, फोर्सफुली तरीके से आपको ऑक्सीजन वहां की हटा देनी है। मान लीजिए आपने माचिस की तीली एक ली, आपने माचिस की तीली जलाई और ऐसे फूक मार के बुझा दी, तो वो स्मूदरिंग है। स्मूदरिंग क्या काम कर रही है, आपने कुछ टाइम के लिए, कुछ सेकंडों के लिए वहां से ऑक्सीजन की मात्रा को फोर्सफुली हटा दिया। अगर ऑक्सीजन की मात्रा वहां से हट गई तो आग बुझ गई। तो तीन ट्रायंगल थे, हीट ऑक्सीजन फ्यूल, हीट हटा दी तो कूलिंग डालनी पड़ेगी, पानी डाला तो कूल हो गया। स्टारवेशन मतलब ईंधन को हटाना है, मतलब बहुत लार्ज स्केल में आग लगी हुई थी, खेतों में आग लगी थी, आपने एक खेत के चारों तरफ का एरिया मिट्टी डाल दी, आपकी आग वहीं पे कंट्रोल हो जाएगी। जब खाना नहीं मिलेगा तो आदमी भूख से मरेगा, तो आग को भूख से मार सकते हैं। स्मूदरिंग ब्लैंकेटिंग मतलब आपने ऑक्सीजन को हटा दिया कुछ देर तक। ये जैसे मैंने माचिस की तीली का एग्जांपल दिया, माचिस जलाई, फूक मार दिया, स्मूदरिंग हो गई। ये सेम टू सेम केस मोमबत्ती है, मोमबत्ती में फूक मारो बुझ गई। ये सेम टू सेम चीज मान लीजिए आग लगी हुई है और आपने वहां पे फायर एक्सटिंग्विशर लगा दिया, तो फायर एक्सटिंग्विशर भी जो बुझाता है वो स्मूदरिंग के तरीके से बुझाता है। अपने फायर एक्सटिंग्विशर के अंदर से आप पाउडर फेंकते हो या आप गैस फेंकते हो, CO2 फेंकते हो, तो क्या करता है वहां से ऑक्सीजन हटा के उसके ऊपर खुद बैठ जाता है और आग जो होती है वो बुझ जाती है। तो ये तीन मेथड है, स्टारवेशन, कूलिंग, स्मूदरिंग। तो ये तीनों चीजों से आप आग को बुझा सकते हो। ये क्लासिफिकेशन है आग की। जो क्लासिफिकेशन है, ए ए क्लास में सॉलिड Fire आती है, जैसे कि आपका लकड़ी, पेपर, गत्ता, कोयला, सारी की सारी चीजें इसमें आ गई। बी क्लास में आपका आता है लिक्विड Fire, जैसे diesel, petrol, gas, diesel, petrol, kerosene और ये जो लिक्विड आपका ड्रिंक भी जो करते हैं, अल्कोहल भी इसी श्रेणी में आता है, बी श्रेणी में आता है। सी सी में होती है gases fire, LPG, CNG, PNG, सारे के सारे सी क्लास में आएंगे। डी में आते हैं मेटल्स, मेटल्स में आता है सोडियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस, ये सारे के सारे उसमें आते हैं। एफ में आती है, एफ में आता है किचन Fire. एफ जो होता है वो कुकिंग ऑयल्स भी है और डीप फ्रायर के अंदर भी जब आग लग जाती है तो एफ में आता है। और एक होता है इलेक्ट्रिकल Fire. इलेक्ट्रिकल Fire जो है उसको श्रेणी में रखा भी गया और नहीं भी रखा गया। वो ऐसी है कि जैसे पूरे वर्ल्ड में दो लॉबी हैं, एक जैसे इंडो एशियन होगी, एक यूरोप की होगी, मिडिल ईस्ट की होगी, तो दोनों जगह पे अलग अलग वो मिले मिलते हैं। कुछ लोग मानते हैं कि इलेक्ट्रिकल क्लास होती है, कुछ लोग मानते हैं कि इलेक्ट्रिकल क्लास नहीं होती है, तो ये डिपेंड करता है। तो हम लोग जनरली क्या करते हैं, मान लीजिए एक एग्जांपल देते हैं, भाई एक इलेक्ट्रिकल की वायर है जो ऊपर है, ऊपर एक इलेक्ट्रिकल की वायर है, उसमें से एक स्पार्क गिरा। स्पार्क गिरा, नीचे गत्ता गिरा हुआ था, गत्ते के अंदर आग लग गई तो कौन सी क्लास बन गई? ए क्लास। अगर ऊपर से वही स्पार्क गिरा किसी पेट्रोल के अंदर, केरोसिन के अंदर तो क्लास कौन सी बन गई? बी क्लास। वहीं पे किसी एलपीजी के पाइप के अंदर गैस लीकेज हो रही थी, एक इग्निशन सोर्स गिरा, स्पार्क गिरा और पाइप के अंदर आग लग गई तो कौन सी क्लास बन गई? सी। वही मेटल पे गिर गया और डी क्लास बन गई। जो ई क्लास Fire है वो खुद एक Fire नहीं है, वो एक तरीके से आपका इग्निशन सोर्स है। एक इग्निशन सोर्स ऐसा है जो आग लगाने का काम करेगा। तो आपको वो चीज देखनी है कैसे आपको आग बुझानी है, ये भी इसमें अंदर को डिपेंड करेगा। तो जिस तरीके से हमने पहले बोला क्लास ए जिसमें कि लकड़ी गत्ता पेपर कोयला आता है, बी बी क्लास में पेंट ग्रीस ऑयल आपका गैसोलीन मतलब पेट्रोल है आपका, पेट्रोल डीजल आ जाएगा आपका। सी में एलपीजी सीएनजी मीथेन आपका जो गैसेस है वो आ जाएंगी। डी में आपका जो है मैग्नीशियम आ जाएगा। उनके नीचे आपको Fire फाइटिंग मीडिया भी दिए हुए हैं, जैसे एक्सटिंग्विशर, कौन सा एक्सटिंग्विशर उसको बुझा सकता है वो भी इसके अंदर दिया गया है। ई क्लास जैसे कि हमने पहले बताया, इलेक्ट्रिकल Fire जो है वो एक सोर्स है आग लगाने का, अगर उससे कोई चीज जलेगी तो उसकी क्लास जो है वो चेंज हो जाएगी। उसी तरीके से Fire एक्सटिंग्विशर है, ये वाले एक्सटिंग्विशर आपने साइड के ऊपर देखे होंगे। Fire एक्सटिंग्विशर इसके टाइप्स जो है वो इस तरीके से हैं। Fire एक्सटिंग्विशर जो जनरली तरीके से सोडा टाइप होते हैं, सोडा बेस्ड होते हैं, वाटर बेस्ड होते हैं, फोम बेस्ड होते हैं, गैस बेस्ड होते हैं और पाउडर बेस्ड होते हैं। सोडा वाटर जो है वो वो पहले आते थे, अभी आजकल नहीं आते हैं। वो प्लंजर रोड होती थी तो कांच की ट्यूब जो है हाथ में चुभ जाती थी, इसके लिए वो बैन हो गए हैं। दूसरी बात, आपकी जो CO2 वाले हैं वो बीबीआर है, जो कि कभी इंडस्ट्री जो है जहाँ पे की कोचिंग दी जाती है वहाँ पे यूज होते हैं। फोम बेस्ड जो है वो भी, भी आते हैं। फोम दो तरीके के होते हैं, केमिकल फोम होता है, एक mechanical फोम होता है। जो गैस फोम होता है, जो गैस बेस्ड होते हैं उसमें CO2 base आता है और हेलोन बेस आता है, और पाउडर में डीसीपी और एबीसी टाइप आते हैं। तो आमतौर पर जो Fire एक्सटिंग्विशर है वो कुछ इस तरीके से देखने को मिलते हैं। दोनों तरीके से आपका रेड रहता है, बीच में आपका ग्रीन सिग्नल रहता है। इधर की तरफ रेड चला गया तो मतलब खाली है, उधर की तरफ रेड चला गया तो मतलब फट सकता है सिलेंडर। बीच में जो ग्रीन लाइन है वो सेफ जोन है। तो इस तरीके से जो आप देख रहे हैं यहाँ पे दिया हुआ, ये तो आपको ठीक तरीके से बता रहा है कि ऐसे आपको Fire एक्सटिंग्विशर होता है। कैसे आप ऑक्सीजन से या Fire एक्सटिंग्विशर से कैसे आप आग बुझा सकते हैं, तो दो मेथड है, रेस है और पास है, दोनों के बारे में डिस्कस करेंगे। ट्रायंगल आपने देख लिया, हीट ऑक्सीजन फ्यूल का ट्रायंगल है, उनमें से आप एक भी एक भी चीज को हटा देंगे तो आग बुझ जाएगी। ये Fire की क्लासिफिकेशन दे दी, कौन कौन सी क्लासेस हैं, ये आपने उसका कर दिया भाई कौन कौन सी क्लासेस हैं। जैसे किचन के लिए के Fire भी यूज करते हैं इंडिया के अंदर, कई आजकल इसको यूज करने लग गए भाई। जो कुकिंग मीडिया है अगर उसके अंदर आग लग जाए तो वो के क्लास की Fire में आएगा। ये Fire एक्सटिंग्विशर है। Fire एक्सटिंग्विशर के कुछ पार्ट दिए गए हैं, जैसे ये डिस्चार्ज लीवर है, इसको जब प्रेस करेंगे तो डिस्चार्ज होगा, यहाँ से Fire एक्सटिंग्विशर जो मटेरियल है वो बाहर फेंकेगा। प्रेशर गेज जैसे हमने बात किया, दोनों तरफ रेड है, बीच में ग्रीन है, मतलब एक तरफ खाली हो जाएगा, एक तरफ सिलेंडर फट सकता है, तो ऐसे दिया गया है। डिस्चार्ज होने के बाद में डिस्चार्ज पिन भी है, जब आप उसको डिस्चार्ज लीवर को दबाने से पहले आपको पिन को तोड़ना पड़ेगा, उसके बाद डिस्चार्ज हो जाए, जिसको आप पकड़ के एम बना के फायर फाइटिंग कर सकते हो। और नीचे आपको नोजल दिया हुआ है जहाँ से कि फायर फाइटिंग का जो मटेरियल है वो बाहर निकलेगा। ठीक इसी तरीके से फायर एक्सटिंग्विशर के टाइप दिए गए हैं। क्लास ए के लिए आपका एबीसी फायर जो है उसको भी आप यूज कर सकते हो, या फिर पानी वाला जो आपका फायर एक्सटिंग्विशर है वो बेस्ट है। आमतौर पर जब भी आप कभी फायर एक्सटिंग्विशर देखेंगे तो उसकी पहचान जो होती है उसकी नोजल के थ्रू होती है। उसकी नोजल क्या होती है, जैसे पानी की जो देखेंगे पानी का एक्सटिंग्विशर है उसकी नोजल अलग फॉर्म में रहेगी, 45 के 45 डिग्री के एंगल में उसकी नोजल रहती है। बी क्लास का देखेंगे पाउडर टाइप, उसका आपको अलग नोजल दिखाई देगा। आप डीसीपी देखेंगे आपका उसका अलग रहेगा, और आप CO2 देखेंगे बड़ा सा हॉर्न उसके अंदर दिया रहता है, इतना बड़ा पाइप रहता है, उसका आपको अलग से दिखाई देगा। तो जितने भी फायर एक्सटिंग्विशर है उसको आप नोजल के थ्रू पहचान सकते हैं कि भाई इस नोजल को कैसे पहचानना है, तो उसी तरीके से आपको फायर एक्सटिंग्विशर दिखाए जाते हैं और ये जो क्लासिफिकेशन है वो भी उस तरीके से दी जाती है। तो फायर एक्सटिंग्विशर की समरी है, प्रेशराइज्ड ऐसे होते हैं जो कि प्रेशराइज होते हैं, मतलब आमतौर पर जब एक फायर एक्सटिंग्विशर आप देखते हो तो फायर एक्सटिंग्विशर के अंदर आजकल तो स्टोर्ड प्रेशर टाइप के आते हैं। स्टोर्ड प्रेशर टाइप में क्या होता है, फायर एक्सटिंग्विशर के अंदर लिक्विड डाल के पानी वगैरह डाल दिया या पाउडर डाल दिया, उसके साथ में ड्राई नाइट्रोजन गैस होती है। ड्राई नाइट्रोजन गैस को अंदर उसके अंदर भर के दबाव बना दिया जाता है। जब भी आप कभी पिन को तोड़ के उसको हटाओगे तो रिलीज होकर फायर फाइटिंग का जो मटेरियल है उसको बाहर फेंक देता है वो। दूसरा कार्बन डाइऑक्साइड को है, वो स्मूथनिंग मेथड से करेगा, उसको कुछ देर के लिए ऑक्सीजन को वहाँ से हटा देगा और फायर फाइटिंग करेगा। और मल्टीपर्पज जो फायर एक्सटिंग्विशर है एबीसी जो हम लोग साइड पे यूज करते हैं, वो ए बी और सी तीनों क्लास की फायर पे यूज किया जा सकता है। ये था हमारा रेस का मेथड। अभी हमारा रेस का मेथड है race R for rescue, A for alarm, C for contain, E for extinguisher. ये हमारा मेथड है फायर emergency रिस्पॉन्स को रिस्पॉन्स को रिस्पॉन्स करने का फायर emergency के दौरान में। तो सबसे पहले अगर आपको फायर दिखी तो आपने पहले कोशिश क्या करनी है, खुद वहाँ से जाइए। अगर आपको फायर फाइटिंग नहीं करनी आती है तो, अगर आपको फायर फाइटिंग करनी आती है तो आप अलार्म दीजिए। ये नहीं है कि आप अकेले ही शक्तिमान बन जाओ वहाँ पे, ऐसा नहीं करना है। पहले आपको कोशिश करनी है कि अलार्म दो, सबको बुलाओ आवाज देके, आग लगी है, आग आग आग, ऐसे करके सबको बुलाइए। फिर आप कंटेन करो कि हाँ अगर मान लो आपको आग बुझानी आती है और आग बड़ी है आपसे, तो आप कोशिश करो वहीं पे रहो। जो फायर एक्सटिंग्विशिंग करने के लिए जो आएँगे, जो आपकी हेल्प करने के लिए आएँगे, उनको बताइए किस तरीके की आग लगी हुई है, कैसा मटेरियल अंदर, कौन सी मटेरियल जल रहा है, तो आप उसको फायर फाइटिंग कर सकते हैं। और ई एक्सटिंग्विश अगर आपको पता है कैसे आपको आग बुझानी है तो आप उसको एक्सटिंग्विश भी कर सकते हैं। तो फायर एक्सटिंग्विशर का ये आपका मेथड था। दूसरा मेथड है पास। पास मेथड में सबसे पहले पिन को खींचेंगे, बाहर निकाल देंगे, पिन को तोड़ देंगे, उसके बाद एम करेंगे जहाँ पे बेस है फायर का। कई बार हम लोग क्या गलती करते हैं, आग लगी हुई है और धुआँ ऊपर निकल रहा है, आग की लपटें ऊपर निकल रही है, तो आग की लपटों पे या धुएँ पे मारने का कोई फायदा नहीं है।
आपको वहाँ पे फायर फाइटिंग का मीडिया फेंकना है जहाँ पे कि आग लगी हुई, जो मेन सोर्स है। मान लीजिए एक लकड़ी है, लकड़ी के अंदर आग लगी और आप धुएँ के ऊपर या या आग के ऊपर आप पानी फेंक रहे हो तो वहाँ से आग नहीं बुझेगी, और बढ़ेगी वो, क्योंकि उसको पानी के साथ में भरपूर मात्रा में ऑक्सीजन भी जा रहा है, अपने साथ कैरी कर रहा है बहुत हैवी मात्रा में। दूसरी बात में आपको स्क्वीज करना है हैंडल को, जो ऊपर जो हैंडल दिया गया है उसको जैसे आप दबाओगे तो वो फायर फाइटिंग का जो एक्सटिंग्विशिंग मीडिया है उसको बाहर निकालने का काम करेगा, उसको बाहर फेंकेगा। और उसको चलाने के बाद आपको जो एम आपने बनाया था उसके थ्रू आप साइड बाय साइड उसको ऐसे ऐसे घुमाते रहिए ताकि आपकी आग बुझ जाए। तो ये पास मेथड है। तो रेस और पास दो मेथड होते हैं जिनके थ्रू आप फायर फाइटिंग कर सकते हैं। उसके बाद में आप देखेंगे कि आपका फायर एक्सटिंग्विशर जो क्राइटेरिया है उसका क्या क्या है। अगर आपको Fire की emergency, आपको पता है कि Fire की emergency में क्या क्या करना है, इवैक्यूएशन कैसे करनी है, तो आप उसके हिसाब से डील कीजिए। आपको फायर एक्सटिंग्विशर यूज करने हैं आते हैं तो उसको यूज कीजिए, नहीं तो कम से कम जो कोई फायर फाइटिंग वाले जो आ रहे हैं उनको कम से कम निकाल के दे दीजिए कि सर, क्योंकि उसको पता नहीं है कि आपके साइड के ऊपर फायर एक्सटिंग्विशर कहाँ कहाँ रखे हुए हैं, फायर एक्सटिंग्विशर के जो मीडिया है वो कहाँ कहाँ रखे हुए हैं, वहाँ से लाके उसको दीजिए, सर ये है, उसको आप यूज कर सकते हो। जब भी कभी आग लग जाए तो हमेशा अलार्म देना है। आप मैनुअली भी अलार्म दे सकते हो, आग आग आग, या फिर फायर अलार्म के छोटे छोटे एमसीबी भी लगे होते हैं जिसको मैनुअल कॉल पॉइंट बोलते हैं, उसको आप शीशा तोड़ के वहाँ से अलार्म रेज कर सकते हो, या डायरेक्ट जो अलार्म पैनल है वहाँ से भी आप emergency का अलार्म जो है वहाँ से क्रिएट कर सकते हो। उसके बाद अगर आग लग गई है तो आप कोशिश कीजिए कि जो धुआँ है उसको और ज्यादा ना किया जाए, उस धुएँ धुएँ को कम किया जाए, धुएँ को आपने कम करना है। और कोशिश कीजिए अगर आपको जरूरत लगे कि आपको बिल्डिंग इवैक्यूएट करनी है, आपको बाहर निकलना ही निकलना पड़ेगा, धुआँ बहुत ज्यादा हो गया है, आग बहुत बड़े लेवल पे हो गई है, अगर आपने बाहर निकलना है तो उसके हिसाब से आपको प्लानिंग करनी है। कभी भी आपको कोशिश ये करनी है कि कभी जब आपको Fire नहीं आती है, फायर फाइटिंग करनी, तो आग बुझाने की कोशिश नहीं करनी है। मैं फिर से बताता हूँ कि भाई शक्तिमान बनने की कोई जरूरत नहीं है वहाँ पे, आपको अलार्म देना है। अगर Fire छोटी है, छोटी है और आपको पता है कि आपके कंट्रोल में हो जाएगी तो आप फायर फाइटिंग की कोशिश कर सकते हैं। दूसरी बात, जब आपको अगर लगे कि सेफ एक्सेस है, मतलब मान लीजिए आपके सामने आग लगी हुई है और आप आग बुझा रहे हो और आप वो आग बुझा, अगर नहीं भी बुझी तो भी आप बाहर निकल सकते हो, तो सेफ एक्सेस आपका रूट है, तब आप आग बुझा सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि आपके दरवाजे में आग लगी और आप अंदर फंसे हो तो कोशिश नहीं करनी है, पहले आप बाहर निकल जाओ, बाहर से आप आग बुझा लो, कोई दिक्कत नहीं है, आप अपने आप को सेव करो पहले। ऐसा नहीं है कि अंदर से लगा के अंदर ही लॉक हो गए आप, तो वो गड़बड़ हो जाएगा मामला उसमें। जब कभी फायर एक्सटिंग्विशर अवेलेबल नहीं है, उसका साइज और उसकी जो रेटेड कैपेसिटी है वो चेक करके ही आपने आग बुझानी है। अगर इन सब चीजों में कहीं भी आपको डाउट लगता है कि फायर एक्सटिंग्विशर सही तरीके से नहीं है, अलार्म ठीक तरीके से काम नहीं कर रहा है, आग बहुत बड़ी है और आपको फायर एक्सटिंग्विशर यूज नहीं करने आता है, कहीं भी आपको डाउट लगे तो फरार हो लो, वहाँ से भाग जाओ। भागने में ही भलाई है, भागने में ही अपनी जान बचा सकते हो जब आप खतरे से दूर हो तब। अगर आप खतरे के पास में हो, खतरे के बीच में खड़े हो, तो आग से आपको कोई नहीं बचा सकता है। तो इसीलिए बोलते हैं जब तक आपको आग बुझानी आती नहीं है या फिर आप ट्रेन नहीं हो तब तक आपको आग नहीं बुझाना है, आपको कोशिश भी नहीं करनी है। ये मैं कह रहा था कि ऐसे वाटर बेस्ड सोडा टाइप आते थे, ये फायर एक्सटिंग्विशर ऐसे आते थे जो कि आज भी इंस्टीट्यूट में यूज हो रहे हैं, आज भी मटेरियल यूज हो रहा है। इसमें नीचे सोडियम बाइकार्बोनेट भर देते हैं पानी के अंदर मिक्स करके, और ऊपर सोडा भर देते हैं, ऊपर जो है एसिड भर देते हैं। और एसिड की बोतल आती है, कांच की बोतल रहती है छोटी सी, उसके ऊपर जैसे ही प्लंजर रोड आप पिट करते हो तो वो पंचर होके जो एसिड होता है, तेजाब जो होता है, पानी के अंदर मिल जाता है और सोडियम बाइकार्बोनेट को मिक्स करते हैं ऐसे हिला के, फिर आप फायर फाइटिंग कर पाते हो। ये ट्रेनिंग्स के लिए यूज होता है। ये है वाटर बेस्ड, ये भी आजकल बहुत कम आते हैं। आजकल सारे के सारे जितने भी आते हैं स्टोर्ड प्रेशर आते हैं। जैसे कि आप एबीसी देख रहे हो, एबीसी में छोटा सा गेज रहता है, ड्राई नाइट्रोजन गैस भर के उसको आप यूज करते हो। ये वाला वाटर सीओ टू टाइप है, इसको भी कई बार साइट पे देखा गया है और ये भी ट्रेनिंग पर्पज के लिए काम आते हैं। ये फोम बेस आता था, इसके अंदर भी सेम है, दो केमिकल यूज होते थे, एक mechanical तरीके से इसको फोम बनाया जाता था, दोनों को जब मिक्स करते थे तो ये ऑटोमेटिक प्रेशर जनरेट होता था, उसको आप फिर फायर फाइटिंग के लिए यूज कर सकते थे। ये फोम बेस्ड है, इसमें mechanical फोम के साथ साथ रहता है। इसमें A triple F foam use करते हैं हम लोग। ए ट्रिपल एफ फोम का मतलब है, ए ट्रिपल एफ मतलब एक्वस फिल्म फॉर्मिंग फोम। ये जो फोम है ये आग के ऊपर एक लेयर छोड़ देता है, एक पतली सी जैसे ऑयल की लेयर होती है ऐसे आपको लेयर दिखाई देगी। वो जो लेयर होती है वो आग को बुझाने का काम करती है और कूलिंग कर देती है वहां पे। इस तरीके से वो जो ए ट्रिपल एफ फोम है, एक्वस फिल्म फॉर्मिंग फोम, वो इस तरीके से आग को बुझा देता है। लेकिन आपको आग जहाँ पे लगी उस तरफ वहां बेस पे मारना है। मतलब मान लीजिए ये जो एक्सटिंग्विशर है वो वहां पे यूज किया जाता है जहाँ पे कि आपको फोम, जहाँ पे कि आपको डीजल और पेट्रोल जल रहा है, वहां पे जब जल रहा है तो आपको उसको वहां फोकस करेंगे जहाँ पे डायरेक्ट ऐसी सतह पे लगेगा जहां से लग के और ज्यादा ऑक्सीजन की मात्रा बना के बबल्स ज्यादा बनेंगे। जितने बबल्स ज्यादा बनेंगे उतना फायर फाइटिंग इजी हो जाएगी आपके लिए। ये सीओ टू टाइप आपने देखे होंगे, बड़े बड़े बहुत हैवी होते हैं ये, क्योंकि इनकी शीट बहुत मोटी होती है और मेटेलिक ऑब्जेक्ट होते हैं। मतलब एक जो चार point four, five point four K G का जो एक सिलेंडर है उसके अंदर जो वेट होता है वो पच्चीस के जी के आसपास होता है। मतलब इनको कैरी करना थोड़ा टफ होता है। ये गैस बेस्ड है, ये हेलोन टाइप है, आजकल बहुत कम दिखता है क्योंकि हेलोन जो है उसको बैन कर दिया गया है क्योंकि ये इन्वायरमेंट को पोल्यूट कर रही थी, हमारे जो ओजोन लेयर उसको खतरा पहुंचा रही थी, तो इसको हटा दिया गया है सेवाओं से। आजकल ये आपको दिखाई नहीं देता, लेकिन जो ऐसी ऐसी चीजें हैं जैसे कि आपका एरोप्लेन है या आपका बड़े बड़े टैंक हैं युद्ध पोत के लिए, गवर्नमेंट की जो सर्विसेज हैं उनके अंदर आज भी ये काम आता है। ये कूलिंग एजेंट है, जैसे आपका जो रेफ्रिजरेटर है उसमें भी सेम गैस डलती है, आपका जो एसी है उसके अंदर भी सेम गैस डलती है, वही हेलोन फायर फाइटिंग के लिए बहुत अच्छी साबित होती थी। और जैसे आजकल जो फायर बम आपने देखा होगा, ऐसे फायर बम के तरीके से आती थी, रेड कलर में आग लग गई आप फेंक दो आग बुझा देगा ऑटोमेटिक। बहुत अच्छा एक फायर एक्सटिंग्विशिंग मीडिया होता था। तो गैस बेस्ड हेलोन टाइप होते थे। ये पाउडर बेस्ड टाइप है, इसको ड्राई केमिकल पाउडर भी बोलते हैं। ये भी आपको बहुत कम दिखाई देंगे, इसमें बी और सी लिखा होता है। और उसके बाद ये पाउडर बेस्ड है जिसको एबीसी टाइप भी बोलते हैं। आजकल जो आपको ज्यादा टाइप के दिखाएंगे वो एबीसी टाइप के ही दिखेंगे।
ये गैस मॉड्यूलर होते थे, इसके अंदर क्या करते हैं, एक फायर एक्सटिंग्विशर की तरह ही इसको ऊपर लगा देते हैं, लेकिन इसके अंदर क्या करते हैं, वो एक छोटा सा स्प्रिंकलर लगा देते हैं और स्प्रिंकलर की तरह जैसी आग लगती है स्प्रिंकलर फटता है और ये पूरा का पूरा फायर एक्सटिंग्विशर जो मटेरियल है उसको नीचे डाल देता है, उसको मॉड्यूलर बोलते हैं। ये है फिक्स्ड फायर फाइटिंग इंस्टॉलेशन। इसमें क्या करते हैं, मान लीजिए आपकी बिल्डिंग बहुत ऊँची है, एक बिल्डिंग के अंदर ऊपर या नीचे कहीं एक टैंक दे दिया दो से ढाई लाख की कैपेसिटी का, एक टैंक के अंदर से आपको दो तीन पंप लगा दिए, दो तीन पंप लगाने के बाद एक वाटर पाइपलाइन खींची और सब जगह पे एक एक आउटलेट निकाल दी और उसके अंदर आपने स्प्रिंकलर दे दिए और पंप दे दिए और हाइड्रेंट दे दिए इस तरीके से। तो ये आपका एक लाइन है, ये आपका लाइन मान लीजिए आपका दस फ्लोर का बिल्डिंग है तो ऊपर से नीचे तक पूरी आपको ये बिल्डिंग दे देनी है और उसको जगह जगह पे आप फायर हाइड्रेंट और होजरील और होज बॉक्स ऐसे दे देंगे, जहाँ पे भी आपको जरूरत है वहाँ पे आप इसको यूज कीजिए और फायर फाइटिंग शुरू कर दीजिए। तो इसको वेट राइजर बोलते हैं। वेट और ड्राई राइजर दो होते हैं। वेट राइजर वो होता है जिसमें हमेशा पानी भरा रहता है और ड्राई राइजर वो होता है जो कि सूखा रहता है, जब जरूरत पड़ती है फायर फाइटिंग की तो उसको आप पानी डाल के उसको चार्ज कर सकते हो आप। तो ये डिसाइड कौन करता है कि भाई आप यहाँ पे वेट राइजर लगाएँगे या ड्राई राइजर सिस्टम लगाएँगे, तो जो हमारे आर्किटेक्ट होते हैं जो कि सर्टिफाइड आर्किटेक्ट है वो ये बताते हैं कि भैया यहाँ पे वेट लगेगा या ड्राई लगेगा, पानी की अवेलेबिलिटी के हिसाब से, वेदर के हिसाब से। जैसे मान लीजिए हाई एल्टीट्यूड पे जहाँ बर्फ गिरती है वहाँ पे भी ड्राई टाइप के आपको ज्यादा मिलेंगे, क्योंकि अगर पानी भरा रहेगा तो पानी जम जाएगा, पूरी बर्फ बन जाएगी, तो कोई फायदा है नहीं। इसीलिए वहाँ पे इनको ड्राई राइजर दिए जाते हैं। और ये, या फिर वैसे जहाँ पे पानी की बहुत कमी होती है वहाँ पे भी इनको ड्राई राइजर वाले दिए जाते हैं। तो ये ड्राई राइजर अगर देखेंगे तो वहाँ पे आपको बॉक्स पे लिखाई लिखा होगा कि हाँ ड्राई राइजर है ये। ऐसे ही आपको वाटर लेवल का फ्लो दिखा रखा है कि वाटर लेवल का फ्लो किस तरफ जा रहा है। ये एक एंटी थेफ्ट वाल्व है जिसके अंदर क्या करते हैं, जनरली एयर रिलीज वाल्व होती है। जब हम पंप चलाते हैं तो पंप में पानी के साथ साथ एयर का भी काफी सारा प्रेशर आता है। आपने देखा होगा जब पानी चलता है तो फुस फुस फट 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 की आवाज आती है जब पंप चलता है। तो जैसा चलता है उस, उस हवा का जो प्रेशर है उसको निकालने के लिए एयर रिलीज वाल्व लगाई जाती है और उसको कंट्रोल करने के लिए ताकि वो गायब ना हो जाए, कोई चुरा ना ले, क्योंकि ये ब्रास की होती है, पीतल की होती है, उसके लिए एंटी थेफ्ट डिवाइस लगा देते हैं। और ये लैंडिंग वॉल है, जैसे आप इसको खोलेंगे तो आपका जो प्रेशर है वो रिलीज हो जाएगा और आपका जो पाइप है उसके अंदर से जो एक्स्ट्रा एयर है वो निकल जाएगी। तो ये वेट राइजर सिस्टम आपने देख लिया। ये इनलेट और आउटलेट आपको कैसे कैसे दिखाई देंगे, इस तरीके से आपको दिखाएँगे। ये कन्वेंशनल स्टाइल है, इसके अंदर नीचे एक जोकी पंप दिया हुआ है, जोकी पंप से एक वेट राइजर आपने उठा दिया, वहाँ से एक पंप को फीड कर दिया और एक ग्रेविटेशन फोर्स के लिए वहाँ फीड कर दिया। इस तरीके से ये पुराना डिजाइन होता था। डोमेस्टिक टैंक होते थे, डोमेस्टिक टैंक जो है वो ओवरहेड होते थे, छत के ऊपर लगा दिए जाते थे ताकि वैसे ही प्रेशराइज रहे, आपको पंप जो है उसको कम काम करना पड़े। आजकल जो है वो ग्राउंडेड आते हैं, पंप की कैपेसिटी बहुत हाई हो गई है। ग्राउंडेड जो अंडरग्राउंड रहेंगे वहाँ से भी पंप अप करके बहुत अच्छा प्रेशर आपको बना देते हैं।
जनरली कितना प्रेशर रहना चाहिए एक पाइपलाइन के अंदर? एक पाइपलाइन पे फोर के से लेके आठ के तक का प्रेशर आप दे सकते हो। अगर फोर के से लेके आठ के तक का प्रेशर आपके Fire हाइड्रेंट के अंदर है तो वो गुड प्रेशर है। अगर आप उससे आप अपनी हाइड्रेंट या नोजल लगा के अगर प्रेशर फेंकेंगे तो आपका जो प्रेशर है वो 25 से लेके 50 मीटर तक का प्रेशर आपको मिल सकता है वहाँ से। तो ये कुछ एग्जाम्पल है। इसकी जो टेस्टिंग और कमीशनिंग है वो कैसे करेंगे? तो ऐसे कर सकते हैं फ्लो रेट क्या होता है तो ये उसके हिसाब से दिया गया है भाई 13.5 litre for each additional rising main उसी के हिसाब से दिया गया है कितना प्रेशर रहना चाहिए। नीचे देखेंगे आप आठ बार 3.5 बार से लेके आठ बार तक का जो प्रेशर है वो आपको मेंटेन करना होता है। ये हमारे गेट वाल दिखाई गई है, चेक वाल, गेट वाल के कुछ कुछ पिक्चर्स हैं, ताकि अगर आप कभी भी साइट के ऊपर जाओ और ऐसा कुछ आपको दिखाई दे तो आप इनसे समझ जाओ कि भैया ये कौन से अपने गाइड वाल्व है या कौन से आपका लैंडिंग वाल्व है, कौन कौन सा प्रेशर रिलीज वाल्व है। इस तरीके की जो रेड कलर में उसको होता है ये, और ये जो रेस्ट जो रेड कलर होता है इसको पीओ रेड भी बोलते हैं, पोस्ट ऑफिस रेड कलर होता है ये वाला। जब आपको देखेंगे जब पुराने पुराने जो पोस्ट ऑफिस आते थे बाहर जो उसके अंदर ड्रम रहते थे उस पर ये कलर यूज किया जाता था, तो इसको पीओ रेड बोलते हैं, मतलब पोस्ट ऑफिस रेड कलर है ये वाला, जिसका Fire फाइटिंग के अंदर जो भी पाइप्स होंगे उसके ऊपर हमेशा आपको ये वाला कलर दिखाई देगा और किसी भी पाइपलाइन के ऊपर ये वाला कलर आपको नहीं मिलेगा। पीओ रेड है, गेट वाल्व है, फ्लो स्विचेस है। फ्लो स्विचेस क्या करते हैं, फ्लो स्विचेस मान लीजिए एक पाइपलाइन के अंदर प्रेशर है और प्रेशर जो है अगर प्रेशर नॉर्मल है तो वो ऐसे रहेगा, आपके नीडल रहेगा ऐसे। अब मान लीजिए पानी निकला और पानी ऐसे गया, तो जैसे ही नीडल ऐसे जाएगा आपको अलार्म देगा, या पानी का प्रेशर डाउन हो गया तो ये ऐसे मुड़ जाएगा, ऐसे मुड़ेगा तो भी आपको अलार्म देगा। और अगर ये बीच में सेंट्रलाइज खड़ा है या एक ही जगह पे है तो मतलब फ्लो स्विच आपका बढ़िया है, अच्छा काम कर रहा है। जैसे ही प्रेशर लो होगा, प्रेशर ज्यादा होगा, निकलना शुरू करेगा तो आपको फ्लो स्विच में आपको अलार्म आएगा, आपको पता लग जाएगा भैया कि पानी के पाइपलाइन के अंदर दिक्कत है, या तो कहीं लीकेज हुई या फिर कहीं आग लग गई है जो कि इसने ऑटोमेटिक चालू हो गया है, तो आप वहां से आपको पता कर सकते हो। इसका अलार्म आपके पैनल के अंदर भी आता है। तो ये फ्लो स्विच है और कुछ चेक वाल्व है और कुछ ड्यूटी पंप्स है भाई। जैसे पंप जो होते हैं वो जैसे जो कि पंप रहता है, जो कि पंप प्रेशर बिल्डअप करने का काम आता है, हमेशा प्रेशर को बिल्डअप करता है। उसके बाद मेन पंप होता है, स्टैंड बाई पंप होता है, डीजल इंजन पंप होता है। तो ये जो कुछ पंप होते हैं ये किस तरीके से दिया जाता है, जो कि पंप जो है प्रेशर मेंटेन करेगा, मेन पंप जो होता है वो आग के केस में Fire फाइटिंग करेगा। मान लीजिए लाइट चली जाती है या मेन पंप खराब हो जाता है तो आपका स्टैंड बाई पंप काम करेगा। लाइट भी चली गई, स्टैंड बाई पंप भी काम नहीं कर रहा, जो कि भी खत्म हो गया। अब आपका जो महाराज है, आपका जो Fire के ऊपर जब लाइट भी चली गई तो आपका डीजल इंजन पंप है, उसके अंदर डीजल रहता है। अब उसको सेल्फ स्टार्ट होता है, ऑन कर दो और उसके अंदर प्रेशर भी बहुत अल्टीमेट लेवल पर रहता है। एक बार में आप चार नोजल यूज कर सकते हैं वहां पे, अच्छा प्रेशर देता है आपको और Fire फाइटिंग के अंदर बहुत बढ़िया तरीके से वो यूज होता है, तो इसको आप यूज कर सकते हो।
ये इस तरीके का आपको मेन पंप दिखाई देता है, ये पी टू लिखा है मतलब पंप टू है ये वाला। और ये जो कि पंप रहता है, इस तरीके से छोटा मोटर रहता है, इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हो। ये हमारा लेवल इंडिकेटर है, ये वाटर लेवल भी आप देख सकते हो और डीजल का है तो डीजल लेवल भी देख सकते हो कितना डीजल है हमारे इसके अंदर, वो दोनों को दिखाने के लिए ये दिया जाता है आपको। ये आपका वही अगेन आपका जो स्ट्रैप्स हैं, ताकि कोई भी आदमी अनवांटेड इसको ओपन ना कर पाए, कोई खोल ना पाए, क्योंकि आ, हमारे जो कल्चर है वो उसमें ऐसा रहता है कि भाई कोई भी आदमी जो होता है वो चीजें देखता है तो सोचता है कि क्या है चीज को खोल के देखता हूँ, तो खोल के देखता हूँ तो प्रेशर इतना ज्यादा होता है कि सब कुछ बाढ़ आ जाती है वहाँ पे, ऐसा इतना बढ़िया प्रेशर होता है। तो इसके लिए ये वाला प्रेशर किसी को परेशानी ना पहुंचाए, इसके लिए इसको लॉक कर दिया जाता है ताकि अनवांटेड कोई भी आदमी इसको ना खोल पाए। ये आप छत का एक व्यू देख रहे हैं जहाँ पे आपका एयर रिलीज वाल्व दिया गया है, तो एयर रिलीज वाल्व ऊपर है, जैसे ही कुछ प्रेशर जो ज्यादा होगा तो ये अपने आप ऑटोमेटिकली प्रेशर को रिलीज कर देगा। ये लिमिट स्विच है ऊपर, जैसे हमने बात करी थी। लिमिट स्विच जो है वो काम करता है, कैसा काम करता है, जैसे डीजल इंजन पंप है आपका, या आपका स्प्रिंकलर पंप है, या आपका जोकी पंप है। जोकी पंप प्रेशर मेंटेन कर रहा है, मान लीजिए हमने उसको बोला भाई एट के का प्रेशर आपको मेंटेन करने के लिए रखना है। अभी लिमिट स्विच जो है वो धीरे धीरे ऊपर कहीं पे पानी का लीकेज हो रहा है और पानी का लीकेज हो रहा है, दो बार तक आपका प्रेशर चला गया, तो उसको हम लोग लिमिट कर देते हैं कि जैसे ही दो बार का प्रेशर जाएगा तो, तो खुद चालू हो जाइए, तो वहाँ से चालू हो जाएगा और पंप के अंदर दोबारा से एट बार का प्रेशर मेंटेन कर देगा। उसके लिए आपको लिमिट स्विच लगाने पड़ते हैं ताकि आपको प्रेशर प्रॉपर मिले। तो कुछ चेक वाल्व है, ये कुछ चेक वाल्व है और पाइप है। ये देखिए इस तरीके से आपके जो लिमिट स्विच है वो काम करते हैं। साथ में एक प्रेशर गेज दिया हो गया और प्रेशर गेज जो है वो बताएगा कि कितना आपके लाइन के अंदर प्रेशर है। तो ये आपको प्रेशर दिखाएँगे। अब इसमें भी आप देख रहे हैं एट के जी के पास आपका प्रेशर मिल रहा है आपको। मान लीजिए आपकी जो बिल्डिंग है वो पंद्रह मीटर की है, बीस मीटर की है, तीस मीटर की है, आपको ग्राउंड लेवल पे अगर एट के जी का प्रेशर मिल रहा है तो आपको टॉप फ्लोर के ऊपर प्रेशर जो जाएगा वो कम हो जाएगा। आपका प्रेशर जो है तीन के जी, चार के जी, दो के जी आपको प्रेशर मिलेगा ऊपर टॉप फ्लोर पे। तो आपको उसको भी घबराना नहीं है उससे। आपको जो प्रेशर अगर उतना मिल रहा है तो भी आपको ठीक मिल रहा है प्रेशर। और अगर आप और ज्यादा ऊपर जा रहे हो, सौ मीटर तक की बिल्डिंग है, तीन सौ मीटर तक की बिल्डिंग है, तो वहाँ पे स्टेप अप पंप लगा रहते हैं। जैसे कि नीचे एक पंप लगा दिया, फिर तीसवें फ्लोर पे एक पंप लगा दिया, फिर साठ पे लगा दिया, फिर नब्बे पे लगा दिया, फिर एक सौ बीस पे लगा दिया, ऐसे ऐसे करके स्टेप अप पंप लगा देते हैं ताकि प्रेशर को मेंटेन किया जा सके। तो ये बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है। प्रेशर को आपको हमेशा गुड प्रेशर आपको होना चाहिए। ये कुछ फायर एक्सटिंग्विशर है, कुछ लिमिट स्विच के पैनल है। जैसे ही आग लगेगी या लिमिट के अंदर, स्विच के अंदर या पानी के फ्लो के अंदर कुछ होगा तो यहाँ से अलार्म बज जाएगा और आपको पता लगेगा कि पंप शुरू हो गया है, पंप चालू हो गया है। तो आप वहाँ पे आके अगर मैनुअल है तो आपको आके बंद करना पड़ेगा, अगर ऑटोमेटिक है तो आपको ऑटोमेटिक ये बंद हो जाएगा लिमिट स्विच के हिसाब से। ये बैटराइजर का कंट्रोल पैनल है।
जिसके अंदर कुछ स्विचेस और कुछ एलिमेंट्स दिए गए हैं, इसको आप यूज़ कर सकते हो। ये जोकी पंप की एक पुरानी फ़ोटो है, इस तरीके से ट्रेडिशनल स्टाइल में भी जोकी पंप आते थे। ये डीजल पंप है जिसकी हम बात कर रहे थे। अगर लाइट चली गई तो ये दादा काम करेगा फिर फिर कोई भी काम नहीं करेगा, फिर यही काम करेगा। येलो कलर का रहता है क्योंकि डीजल बेस्ड है ये। और ये हाइड्रेंट है, इसके अंदर होजरिल होज भी होता है, फायर हाइड्रेंट भी होता है। यहाँ पे आप नोजल लगा के और इसका अपना फायर फाइटिंग शुरू कर सकते हो। ये है automatic sprinkler system. Automatic sprinkler system का काम क्या होता है? ऑटोमेटिक स्प्रिंकलर सिस्टम जो होता है वो इस तरीके का एक हीट सेंसिंग डिवाइस है। तो मान लीजिए अगर कभी आग लग गई तो इसके अंदर जैसे ही 68 डिग्री टेम्परेचर पहुंचेगा तो ये जो लाल कलर का ऊपर बल्ब रहता है वो फूट जाएगा और फायर फाइटिंग करना शुरू कर देगा। तो ये जो है वो ऑटोमेटिक तरीके से काम करता है, इसलिए इसको ऑटोमेटिक स्प्रिंकलर सिस्टम भी बोलते हैं और ये फ्लडिंग सिस्टम के अंदर लगाया जाता है। तो ये कुछ फायर एक्सीडेंट्स दे रखे हैं। गोपाला टावर का एक एक्सीडेंट हुआ था दिल्ली के अंदर 1983 में, तो इसमें एक आदमी मारा गया था। एक सिद्धार्थ होटल के अंदर आग लगी थी जिसमें 23 जनवरी की बात है 1986 में, इसमें सैंतीस लोग मारे गए। तो ऐसे ही बहुत सारे केसेस बनाए गए हैं जिसके अंदर आग लग गई थी। और इनका सबसे अनफॉर्चुनेट पार्ट क्या था कि जितनी भी ये आग लगी थी उसमें किसी भी बिल्डिंग के अंदर फायर का स्प्रिंकलर जो है वो नहीं था। अगर स्प्रिंकलर होता है तो इस तरीके से डिटेक्शन करके, जैसे ये है आपका स्मोक डिटेक्टर, इसका काम है खाली धुएँ को सेंस करने का। जैसे आपने माचिस जलाई, माचिस जलते ही थोड़ा सा धुआँ ऊपर गया, ये धुएँ को सेंस करेगा और अलार्म देना शुरू कर देगा। तो वैसे बोला जाता है कि जो आदमी है ना वो बेस्ट डिटेक्टर है। कैसे? आप किसी के घर में चले जाओ या किसी के बाहर से निकलने लग जाओ, वहाँ पे अगर कुछ अच्छा खाना बन रहा है तो आप इनहेल करोगे, आपको पता लगेगा कौन सा खाना बन रहा है, आप खुशबू से पहचान सकते हो। ऐसे ही कोई कोई तार जल रही है, कोई कोई स्मोक आपको ऐसा फील हो रहा है, तो आप स्मोक की जो सेंस है उस धुएँ को इनहेल करके आप बता सकते हो किस तरीके की आग लगी हुई है। आदमी जो है उसको इसीलिए बोला जाता है कि बेस्ट डिटेक्टर है, और बेस्ट डिटेक्टर के साथ साथ फायर फाइटिंग या भी आप कर सकते हो, लेकिन आदमी की अवेलेबिलिटी नहीं है, हर जगह पे आदमी अवेलेबल नहीं हो सकता। आदमी का जो टाइम है बहुत ज्यादा कीमती है, आदमी का परिवार है, फैमिली है, आदमी ऐसा नहीं है कि 24 घंटे के लिए अवेलेबल हो, उसको नींद की भी जरूरत है, सैलरी की भी जरूरत है, कपड़े भी देने पड़ते हैं, ड्रेस भी चाहिए, यूनिफॉर्म भी चाहिए, सब चीज उसको चाहिए, उसको छुट्टियाँ भी चाहिए, उसको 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 प्रेशर भी बन सकता है, कुछ भी हो सकता है। लेकिन ये जो मशीन्स हैं वो रोबोट की तरह काम करती हैं और जैसे ही कुछ अगर emergency होती है तो काम करना शुरू कर देती है। तो ये था हमारा फायर फाइटिंग के ऊपर बेसिक था कि फायर फाइटिंग किस तरीके से सीखी जाए, फायर एक्सटिंग्विशर क्या काम करते हैं, डिटेक्शन सिस्टम कैसे काम करते हैं, स्प्रिंकलर सिस्टम क्या काम करता है, फायर हाइड्रेंट क्या काम करते हैं, स्प्रिंकलर क्या काम करते हैं, होजरील होज क्या काम करता है, मेन रोड कॉल पॉइंट क्या काम करता है। ये सारी सारी चीजों का बेसिक था। कौन कौन सी क्लासिफिकेशन थी, क्लासिफिकेशन के अंदर आपने किस तरीके से आग को कैसे बुझाना है, what is required, what is available, how to apply, ये ये कुछ मेथड है जिनके थ्रू आप फायर फाइटिंग सीख सकते हो। तो बेसिक्स थे ये।
अगर हम इनको Fire को अगर डीपली जानना है तो Fire जो है छोटा मोटा फ़ील्ड नहीं है। Fire को पूरे तरीके से समझने के लिए कम से कम आपको सात साल लग जाएँगे। अगर आपको Fire को डिटेल में पढ़ना है एक एक सब्जेक्ट एक एक टॉपिक पे आपको पढ़ना है तो। तो ये कुछ बेसिक्स थे जिनको समझ के आप आइडिया लगा सकते हो कि भाई अगर Fire हो जाएगी, कौन सा एक्सटिंग्विशर आपको यूज़ करना है और कौन सा एक्सटिंग्विशर में किस तरीके से मेंटेनेंस करनी है, उस सब चीज़ें के लिए थी ये। तो आज के लिए मेरी तरफ़ से इतना ही। हम जो आज का सेशन है उसको यहाँ पे स्टॉप करने जा रहे हैं, उसको क्लोज करने जा रहे हैं। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं, हम क्वेश्चन के लिए ओपन है, मैं कुछ देर तक बना रहूँगा यहाँ पे। आपको कुछ क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं मेरे से। आज के लिए thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। कुछ क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं, अगर कुछ क्वेश्चन आ रहा है तो आप पूछ सकते हैं।